10 जून आज वो तारीख है जब भारत के एक ऐसे सितारे ने जन्म लिया जिसने उस खेल में भारत का नाम पूचा किया जिसमें सिर्फ पश्रिमी देशों की पकड़ थी जी हाँ हम बात कर रहे हैं प्रकाश पादुकोन का जन्म जून 1955 को बैंगलोर में एक सरकारी अधिकारी के घर में हुआ जब प्रकाश पादुकोन ने बैडमिंटन खेलना शुरू किया तब इंडिया में बैडमिंटन को शायद ही कोई जानता था प्रकाश पादुकोन के पहले कोच खुद उनके पिता रमेश पादुकोन थे रमेश पादुकोन जी को भी बैडमिंटन का काफी शौक था और उन्होंने ही राज जी के पहले बैडमिंटन आइसोसियेशन की शुरुआत की साथ साल की उमर में प्रकाश पादुकोन ने शौकिया तोर पर बैडमिंटन खेलना शुरु किया और एक मैरिज हौल में उनके पिताजी उन्हें और उनके कुछ दोस्तों को बैडमिंटन खेलना सिखाते थे और आपको बता दे प्रकाश पादुकोन की जिंदिगी में एक बड़ा मूर तब आया जब 15 साल की उमर में उन्होंने नाशनल जूनियर और सीनियर चैंबरिंशिप जीत लिया तब उन्हें लगा अगर वो इस खेल को लेकर और थोड़ा सीरियस हो जाए और थोड़ा और एफट लगाएं तो इस खेल को प्रफिशनली खेल कर वो नाशनली और इंटरनाशनली एक मार्क छोड़ सकते हैं फिर आता है साल उनीस सो असी जहां प्रकाश पादुकोन की एक बैडमिंटन के स्ट्राइप ने इस खेल को भारत में देखने का नजर्या ही बदल दिया उनीस सो असी से पहले प्रकाश पादुकोन कई टैटल्स जीच चुके थे मगर जब उनीस सो असी में वर्ल नमर वन इंडोनेशियन खिलाडी लीम स्वीक किंग को हराते हैं और विश में नमबर वन खिलाडी होने का तमगा विचीन लेते हैं कहते हैं ये लम्हा इतना महान था कि आज भी लोग भारत के बैडमिंटन को प्री-1980 और पोस-1980 में बाटते हैं प्रकाश पादुकोन को 1972 में अर्जिन अवार्ड से नवाजा गया और फिर 1982 में पदम श्री लगतार 9 साल तक नैशनल चैंपिन रहें प्रकाश पादुकोन ने 1941 में बैडमिंटन से सन्यास ले लिया और उसके बाद उन्होंने खेल से नाता तो नहीं तोड़ा क्योंकि उन्होंने एक कोचिंग इंसिट्यूट खोला जिसका नाम है प्रकाश पादुकोन बैडमिंटन अकेडवी और उसके बाद कुछ वक्त तक वो बैडमिंटन असोसेशन आफ इंडिया के चेरिमेन भी रह ने प्रकाश पादुकोन की अरेंज मैरेज हुई थी और उनकी पक्नी उजला पादुकोन एक ट्रावल एजेंट है और मीडिया की लाइट से काफी दूर रहती है प्रकाश पादुकोन ने एक इंटर्व्यू में कहा है कि उनके पिदाजी कहते थे तो आज इन खबर की टीम भारत का नाम रोशन करने वाले इस महान खिलाडी को सलाम करती है और जन दिन की हार दिक्षु कामनाई देती है